Hello everyone, welcome to MS Educational TV. HBSE board Bhiwani के द्वारा जो है deled SIP और practical से रिलेटेड नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रेस नोट। deled नियमित और रीअपेयर परीक्षा अगस्त 2021 से संबंधित बाह्य एवं आंतरिक प्रायोगिक परीक्षा कोविड 19 के दृष्टिगत सभी संबंधित deled शिक्षण संस्थाओं में ही संचालित करवाई जानी है। यानी कि आपकी जो इंटरनल और जो एक्सटर्नल practical होगी उसी इंस्टीट्यूट और उसी कॉलेज में होगी जहाँ पे आपने एडमिशन लिया हुआ है। प्रवेश वर्ष 2019-21 द्वितीय वर्ष नियमित छात्र अध्यापकों का विद्यालय इंटर्नशिप कार्यक्रम दिनांक 22 नौ 2021 को पूर्ण हो रहा है। यानी कि आपके जो है 22 सितंबर को जो है एसआईपी कंप्लीट हो जाएगी सेकंड ईयर की। अतः सभी शिक्षण संस्थाएं deled द्वितीय वर्ष नियमित या रीअपेयर के एसआईपी टू के विषय की बाह्य प्रायोगिक परीक्षा दिनांक 24 नौ 2021 से 30 नौ 2021 तक संचालित करवाएं। वह ऑनलाइन अंक भरने हेतु बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करें। यहाँ पे साफ साफ बोला गया कि जो एसआईपी सेकंड की जो बाह्य यानी कि जो एक्सटर्नल practical होगी वो आपकी 24 नौ 2021 से लेकर जो है 30 नौ 2021 यानी कि 24 सितंबर से लेकर जो है 30 सितंबर तक जो कंडक्ट की जाएंगी एसआईपी टू की जो भी सब्जेक्ट है उनकी जो एक्सटर्नल practical होंगी उनकी। यहाँ पे एक और नोटिस जारी किया गया है। इस नोटिस में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्रेस नोट, deled नियमित रिपेयर परीक्षा अगस्त 2021 से संबंधित बाह्य एवं आंतरिक प्रायोगिक परीक्षा कोविड नाइन्टीन के दृष्टिगत सभी संबंधित deled शिक्षण संस्थाओं में करवाई जानी है। प्रवेश वर्ष 2019-21 द्वितीय वर्ष के छात्र अध्यापकों का विद्यालय इंटर्नशिप कार्यक्रम दिनांक 22 नौ 2021 को पूर्ण हो रहा था। सभी शिक्षण संस्थाएं उक्त छात्र अध्यापकों के आंतरिक प्रायोगिक मूल्यांकन व एसआईपी अंक दिनांक 24 नौ 2021 से 30 नौ 2021 तक ऑनलाइन अंक भरने हेतु बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करें। ठीक है, ये नोटिस ऊपर आ चुका है। इसमें थोड़ा सा हम नीचे डिस्कस कर लेते हैं। अंतिम तिथि उपरांत आंतरिक प्रायोगिक मूल्यांकन की अंक सूचियां पाँच सौ रुपये प्रति छात्र अध्यापक या अधिकतम पाँच हज़ार रुपये प्रति शिक्षण संस्था जुर्माने के साथ स्वीकार की जाएंगी। यहाँ पे जो डेट दी गई है, अगर उस डेट के बाद में यदि आप जो है जो इंटरनल के जो practical के जो मार्क्स अगर वो लगाते हैं तो स्टूडेंट से पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे, अगर डेट जाने के बाद अगर आप जो है मार्क्स लगाते हैं तो। और यहाँ पे बताया गया कि पाँच सौ पाँच हज़ार रुपये लिए जाएंगे इंस्टीट्यूट से, यानी कि जिस भी इंस्टीट्यूट में आप पढ़ते हैं अगर वो आपके नंबर नहीं लगाते हैं तो आपसे पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे, या फिर जो इंस्टीट्यूट है उनसे पाँच हज़ार रुपये जो लिए जाएंगे। सभी शिक्षण संस्थाएं निर्धारित तिथि चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस से तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक आंतरिक प्रायोगिक मूल्यांकन व एसआईपी के अंक भरना सुनिश्चित करें। यदि किसी शिक्षण संस्था को ऑनलाइन अंक भरने में किसी प्रकार की कोई कठिनाई आती है तो ईमेल आईडी यहाँ पे दी गई, कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, इनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको जो एस आई पी परफॉर्मा दिखा देता हूँ जो सेकंड ईयर में जो हमें मिलेगा फेज सेकंड ए। यहाँ पे आप परफॉर्मा देख सकते हैं। इसमें देखिए किस तरीके से भरना हम आपको कंप्लीट डिटेल में समझाऊंगा, आप किस तरीके से भर सकते हैं इसको। ठीक है, वैसे ये जो है जिस इंस्टीट्यूट या कॉलेज में पढ़े आपकी जो एस आई पी लगी हुई है स्कूल इंटर्नशिप, जिसको हम टीपी भी बोलते हैं, teaching प्रैक्टिस, उनके द्वारा भरा जाएगा। लेकिन जो बेसिक डिटेल है वो आप खुद भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे देखते हैं board of school education Haryana Bhiwani. यहाँ पे देखते हैं deled सेकंड ईयर। नीचे लिखा गया है for internal evaluation of school internship programme proforma second for upper primary school mentors evaluation phase second A. Particulars of the student teacher. यहाँ पे पर्टिकुलर्स का मतलब होता है जो भी बेसिक डिटेल है वो यहाँ पे भरनी है आपको। सबसे फर्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे आप देखते हैं deled एडमिशन ईयर, यानी कि आपने जो है कब से लेकर कब तक एडमिशन लिया है, यानी कि यहाँ पे आप इस तरीके से भर सकते हैं। जैसे किसी ने 2019 में लिया है तो 2019-21 इस तरीके से आपको जो ये भरना है। नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड पॉइंट में यहाँ पे आपको भरना है नेम ऑफ deled इंस्टीट्यूट, यानी कि आपने कौन से इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया हुआ है वो यहाँ पे आपको भरना है। ठीक है, सभी का इंस्टीट्यूट अलग अलग हो सकता है, कोई भी इंस्टीट्यूट का यहाँ पे आप नाम लिखेंगे। ठीक है, नाम लिखने के बाद वो कहाँ पे है, कौन से शहर में है, कौन से गाँव में है, वो आपको लिखना जरूरी है। थर्ड पॉइंट में यहाँ पे आप देखते हैं registration number allotted by the S C E R T. ठीक है, जो भी आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिले हैं वो यहाँ पे आप भर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर का मतलब ये है कि आप अपना रोल नंबर भी डाल सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं होगी। ठीक है, सेम ही होते हैं। नेक्स्ट है नेम ऑफ स्टूडेंट टीचर, कि जो भी स्टूडेंट जो है जेबीटी या deled कर रहा है उसका नाम क्या है, उसका जो है यहाँ पे नाम लिखना। स्टूडेंट टीचर की बात हो रही है, जो खुद स्टूडेंट जेबीटी या deled कर रहा है। नेक्स्ट है जो भी कैंडिडेट है उनके फादर का नाम। नेक्स्ट है डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पे कोई कॉलम वगैरह नहीं दे रखा किस तरीके से भरनी है, तो आपकी मर्जी हो वैसे भर सकते हैं। जैसे किसी की जो है 20 अक्टूबर है तो 20 10 और उन्नीस सौ चौरानवे है, तो इस तरीके से डैश लगा के आप भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अदरवाइज अगर आपको ऐसे लिखना है तो 20 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे ऐसे भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट दिया गया है कि नेम ऑफ स्कूल अलॉटेड, कि आपको कौन सा स्कूल मिला है, तो उसका सबसे पहले गवर्नमेंट जो स्कूल है उसका नाम लिखना है और उसके आगे यहाँ पे कौन सी जगह पे है, ठीक है, वो लिखना है। गवर्नमेंट स्कूल यहाँ पे जो है कौन से ब्लॉक में है, ठीक है, आपका कोई भी ब्लॉक हो सकता है, तहसील जो भी है यहाँ पे ब्लॉक आपको लिखना है, और वो कौन से जो है डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, जैसे चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट में है तो चरखी दादरी लिख देंगे, ब्लॉक कौन सा है वो आपको ब्लॉक यहाँ पे लिखना है। जो एट्थ पॉइंट है यहाँ पे बताया गया कि duration of S I P second phase two, phase two की जो है ड्यूरेशन क्या रहेगी, यानी कि टाइमिंग क्या है। टाइमिंग का मतलब है कि कब से स्टार्ट हुई, यहाँ पे पहले फर्स्ट डेट लिखनी है कि स्टार्टिंग कब है एस I P की, और यहाँ पे एंड कब है, यानी कि कब स्टार्ट होगी एस I P और ख़त्म कब होगी। तो पहले वाले में तो स्टार्टिंग डेट लिखनी है और लास्ट वाले में जो है एंड डेट की कौन सी तारीख को ख़त्म हो रही है। नेक्स्ट है to filled by upper primary school mentors, senior subject teachers will be mentor. यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि जो ये परफॉर्मा दिया गया है ये उसी स्कूल के जो है टीचर सब्जेक्ट टीचर के द्वारा भरा जाएगा जहाँ पे आपकी एस I P लगी हुई है। तो इसमें फर्स्ट में यहाँ पे आप देखते हैं सीरियल नंबर, नेक्स्ट में यहाँ पे जो है कौन कौन से टॉपिक हैं, नेक्स्ट यहाँ पे टोटल मार्क्स कितने हैं और आपको मार्क्स मिले कितने हैं, यानी कि मार्क्स ऑब्टेंड कितने हुए हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं, देखिए teaching जो है competency of upper primary classes, यहाँ पे 20 नंबर के हैं और आपको जितने नंबर मिलेंगे यहाँ पे लिखे जाएंगे। सेकंड नंबर पे यहाँ पे lesson plan आप देख सकते हैं। lesson plan में देखिए क्या क्या है, सब्जेक्ट के नाम यहाँ पे लिखे गए हैं और कितने lesson plan बनाने हैं वो यहाँ पे आपको लिखे गए हैं। तो सब्जेक्ट फर्स्ट में हिंदी, उर्दू जो भी आपके पास सब्जेक्ट है उसके सत्रह सत्रह lesson plan बनाने हैं। सब्जेक्ट टू सत्रह, सब्जेक्ट थ्री सत्रह, ठीक है, तीन सब्जेक्ट के आपको सत्रह सत्रह lesson plan बनाने हैं। अब यहाँ पे देखिए जो पहला सब्जेक्ट है इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये सभी स्टूडेंट बना सकते हैं। लेकिन जब बात करते हैं सब्जेक्ट सेकंड और थर्ड की, तो यहाँ पे स्टूडेंट को ये डाउट डाउट रहता है कि हम कौन से सब्जेक्ट की जो है एस I P यानी कि जो है lesson plan तैयार करें। तो देखिए आपको सब्जेक्ट टू और थर्ड में कौन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आपने जब फॉर्म भरे होंगे तो वहाँ पे आपको चार सब्जेक्ट के ऑप्शन मिलते हैं। जैसे मैं नाम बता देता हूँ, मैथ, नेक्स्ट है इंग्लिश, नेक्स्ट है एसएस और साइंस, ठीक है। ये चार सब्जेक्ट होते हैं जो भी आपने जो है सेकंड ईयर के लिए जो सब्जेक्ट चूज किए गए हैं, इनमें से उन्हीं सब्जेक्ट के आपको जो है lesson plan तैयार करने हैं। देखिए किसी ने अगर मैथ और इंग्लिश ले रखा है तो उसको मैथ और इंग्लिश का जो lesson plan तैयार करना है, किसी ने मैथ और एसएस ले रखा है तो उसका तैयार करना है, किसी ने एस एस और साइंस ले रखी है तो इन दोनों सब्जेक्ट का lesson plan तैयार करना, कोई भी दो का। यहाँ पे चार दिए गए हैं लेकिन आपको कोई भी दो चूज करने हैं। सत्रह सत्रह lesson plan बनाने हैं। lesson plan के पंद्रह नंबर होंगे, आपको कितने नंबर मिलेंगे वो यहाँ पे शो किए जाएंगे। थर्ड नंबर पे यहाँ पे देखते हैं teaching लर्निंग मटेरियल, ये आपका पाँच नंबर का होगा, जितने नंबर मिलेंगे आपको यहाँ पे लास्ट कॉलम में लिखेंगे। फोर्थ नंबर पे है peer observation record all above mentioned in in subject for lesson twelve student profile reflecting journal, ये पाँच नंबर का होगा, यहाँ पे जितने नंबर आपको मिलेंगे ये सभी जो है टीचर अपने आप जो लगाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं point number five, teacher observation record all above mentioned in each subject for lesson twelve report of community survey. तो यहाँ पे टीचर ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट है, रिकॉर्ड है, यहाँ पे पाँच नंबर का आपको जितने नंबर मिलेंगे यहाँ पे लिखा देंगे। सिक्स नंबर पे है डायग्नोस्टिक टेस्ट या रिमेडियल teaching या teaching learning material two student at least, यहाँ पे पाँच नंबर का ही है, जितने आपको नंबर दिए जाएंगे लास्ट कॉलम में होंगे। सेवन्थ पॉइंट है पोर्टफोलियो प्रिपरेशन या प्रिपेयरिंग क्यूमुलेटिव या एनिक्डोटल रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट, यानी कि two student at least student profile या एक्शन research, ये भी पाँच नंबर का होगा, आपको जितने नंबर मिलेंगे यहाँ पे लास्ट में से हो जाएंगे। एसआईपी की बात करें तो यहाँ पे टोटल सिक्सटी नंबर की एसआईपी है, साठ नंबर की, जो कि जहाँ पे आपने इस जिस स्कूल या इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया हुआ है, सॉरी जहाँ पे आपकी एसआईपी लगी हुई है, teaching प्रैक्टिस लगी हुई है, उनके द्वारा भरे जाने हैं। यहाँ पे लास्ट में देखिए एक लाइन बोली गई है कि evaluate the lesson plan of concern subject by concern subject teacher. यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि आपको जो भी lesson plan तैयार करने है, देखिए यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, आप ध्यान से देख पा रहे होंगे यहाँ पे स्टार है, और आप ऊपर भी यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे स्टार लिखा हुआ है, ठीक है, आप ध्यान से देख पा रहे होंगे यहाँ पे देखिए स्टार लगा हुआ है इस तरीके से। तो स्टार को नीचे एक्सप्लेन किया गया है कि स्टार का मतलब यही है कि आपको कौन सा lesson plan तैयार करना है, कौन से सब्जेक्ट का तैयार करना है, या आपको सब्जेक्ट टीचर या फिर आपका जो जो भी आपने फॉर्म में भरा था उसी का जो आपको lesson plan तैयार करना है।
नेक्स्ट बात करते हैं, देखिए सब्जेक्ट आपको तीन lesson plan तैयार करने तो जब यहाँ पे तीन टीचरों के जो सिग्नेचर होंगे और उनका नाम लिखा जाएगा। जैसे यहाँ पे हिंदी का जो है, जो भी टीचर होगा सबसे पहले तो हिंदी वाला टीचर क्या करेगा, यहाँ पे ऊपर तो सिग्नेचर कर लेगा इस तरीके से और उसका जो नाम होगा यहाँ पे लिख देगा। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट सेकंड, आपने जो है मैथ का तैयार करवाया तो मैथ वाले टीचर के साइन ऊपर हो जाएंगे, नाम नीचे हो जाएगा। थर्ड कॉलम में यहाँ पे देखते हैं सब्जेक्ट थ्री, सब्जेक्ट थ्री में हो सकता है आपने साइंस ले रखा हो तो साइंस टीचर के सब्जेक्ट नाम जो है साइन ऊपर हो जाएंगे और नाम यहाँ पे नीचे लिखा जाएगा। यहाँ पे जो सिग्नेचर ऑफ मेंटर और जो है डेजिग्नेशन स्कूल स्टैम्प, यहाँ पे जो है मेंटर के सिग्नेचर होंगे और उसकी डेजिग्नेशन कौन सी पोस्ट में है, प्रिंसिपल पे है, टीचर है, और साथ में स्कूल स्टैम्प यहाँ पे लगेगी। ठीक है, तो इस तरीके से ये परफॉर्मा है भरा जाएगा एस का। कोई डाउट है तो आप मुझे comment सेक्शन में ज़रूर पूछें। और मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे lesson plan अगर आपको दिक्कत आ रही है कि कहाँ से तैयार करें, तो मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे रखा है। ठीक है, उस वेबसाइट के ऊपर जाके आप जो है lesson plan खुद डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में और अपना जो है खुद तैयार कर सकते हैं। अदरवाइज आप मार्केट से लेने जाते हैं तो पाँच सौ या हज़ार रुपये जो है दुकान वाले लेते हैं, और अगर स्कूल की तरफ से लेते हैं तो स्कूल वाले भी जो पाँच सौ हज़ार रुपये ले लेते हैं, आपके हम ऐसे ही नंबर लगा देंगे। तो रिक्वेस्ट यही है कि मेरी ऐप जो एक सौ रुपये की फाइल ले लीजिए और पीडीएफ जो है lesson plan की मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट पर दी गई है, वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना जो है थोड़े से रुपये में अपनी खुद की जो है lesson plan की फाइल तैयार कर सकते हैं। और प्लस में यदि आपको practical file भी तैयार करनी है तो उसके लिए भी आप जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे रखा है, उसके ऊपर practical file भी अपलोड की गई है, उसको भी उसकी हेल्प से आप अपनी जो practical file उसको तैयार कर सकते हैं। Thanks for watching.